नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजार के सितारे में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार के सितारे में एक बार फिर से लेकर आ गया हूं आपके लिए कम्युनिटी बाजार, आज का राशिफल और share bazaar का अपडेट। जानेंगे कि आज राशि के हिसाब से आपका राशिफल कैसा रह सकता है, आपका दिन कैसा रहेगा, कितनी लाभ कमाने की स्थिति में रहेंगे आज आप, और कम्युनिटी बाजार share bazaar कैसा देखने को मिल सकता है, किस कम्युनिटी में कितनी मंदी तेजी बनती नजर आएगी ज्योतिष के आधार पर, एस्ट्रो फाइनेंस के आधार पर, और share bazaar में आज कितनी उठापटक रहेगी, ये सब जानने के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं बाजार के जाने माने astro money guru colonel Ajay ji. Colonel Ajay ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV.
शुभ प्रभात अखिलेश राठी जी एवं मार्केट टाइम्स के सभी दर्शक बंधुओं, मैं colonel Ajay, CEO Ajay astro money group, first global astro finance digital channel के से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 3 दिसंबर सन 2021। दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण दिन है आज का दिन, क्योंकि आज ही के दिन 1971 में भारत ने पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब देना शुरू किया था और पाकिस्तान के हवाई हमले के खिलाफ हिंदुस्तान ने जबरदस्त बढ़त हासिल की थी। आज का दिन ऐतिहासिक हो, यही हमारा मानना है और लगभग 50 साल पूरे होने के बाद आज का दिन हम सारे देशवासी मनाएं भारतीय सेना की विजय दिवस के रूप में। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं share bazaar, कमोडिटी बाजार, एग्रो जीन्स में होने वाली हलचल और राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान। सबसे पहले राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान। सबसे पहले आज की ग्रह स्थिति। आज चंद्रमा बुध, सूर्य और केतु के साथ वृश्चिक राशि में है, शुक्र धनु राशि में, शनि मकर राशि में और देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में विराजमान है। राहु अपनी उच्च की राशि यानी वृषभ में और केतु से 180 डिग्री की दूरी पर। यह सब ग्रह सहयोग बाजारों में और राशियों को मिश्रित रूप की ओर इशारा करता है। सबसे पहले लाभ उठाने वाली राशियां आज सबसे ज्यादा जो लाभ उठा कमा सकती हैं वो हैं तुला राशि, मिथुन राशि और कुंभ राशि। ये वायु तत्व की राशियां हैं। इनके लिए आज का दिन मुफीद रह सकता है, अच्छा रह सकता है और आप लाभ कमाने की स्थिति में रह सकते हैं, लेकिन सावधानी रखनी है। अग्नि तत्व की राशियां 1, 5, 9 यानी मेष, सिंह और धनु राशि, इन राशियों के जातकों को, कारोबारियों को आज विशेष ध्यान रखना है। बड़े कारोबार से बचना है, विशेषकर 2 से 3 बजे के बीच में। 2, 6, 10 वायु तत्व की राशियां हैं, लाभ कमा सकती है, लेकिन मिश्रित रूप की और अधिक रुझान रह सकता है। तो दोस्तों, ये था राशियों के आधार पर आज का नफा नुकसान। जी अखिलेश जी।
जी तो जैसे कि कर्नल अजय जी ने बताया कि ये तो वो राशियां थी जिनमें आज आप मुनाफा कमा के चल सकते हैं, ये राशियां आज मुनाफा कमा सकती हैं। उन्होंने बताया, बहुत भली भांति बताया है कि आज किन राशियों में अच्छा मुनाफा देखने को मिल सकता है, किन राशियों को संभलने की जरूरत है, किस समय पर ट्रेडिंग करके चलना सही रहेगा, ये सब हमने अभी कर्नल अजय जी से जाना। अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से कम्युनिटी बाजार की। कर्नल अजय जी, आज ज्योतिष के अनुसार और टेक्निकल और फंडामेंटल के एनालिसिस के आधार पर नॉन agri कम्युनिटीज का बाजार कैसा देखने को मिल सकता है, किन नॉन agri कम्युनिटीज में मंदी तेजी बनती नजर आ सकती है और किन में सावधानी बरत के चलना सही रहेगा आज?
देखिए, सबसे पहले कच्चे तेल पर मैं आपको अपडेट देना चाहूंगा। crude oil, क्योंकि विश्व अर्थव्यवस्था की धुरी मानी जाती है कच्चा तेल। कच्चा तेल में आपको याद होगा कल भी हमने कहा था जबरदस्त उतार चढ़ाव रहेगा और कल एकदम से बहुत तेजी से नीचे गिरने के बाद आखिरी क्षणों के अंदर बाजारों के अंदर कच्चे तेल ने बाउंस बैक भी कर दिया। तो हमारा अग्रिम अनुमान और विश्लेषण सत्य साबित हुआ। और कल आज जो हम नजर रखना चाहेंगे कच्चे तेल के अंदर जो ओपेक की मीटिंग भी रही और कुल मिला के जो कोविड का ओमिक्रॉन का जो एक भयानक दृश्य लोगों के जहन में आया था और उससे crude oil ने पिछले सप्ताह जबरदस्त गिरावट दर्ज हो गई थी। और इस लेवल के ऊपर क्योंकि विंटर सीजन ऑन है, मुझे नहीं लगता कि बहुत बड़ी गिरावट अब कच्चे तेल के अंदर आने की संभावना बनेगी। कच्चे तेल में धीरे धीरे मजबूती की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। इसको शॉर्ट करने से आज बचना चाहिए और कच्चे तेल के अंदर तेजी की संभावनाएं बन सकती हैं। जी अखिलेश जी।
जी, तो यानी कि कच्चे तेल में कर्नल अजय जी को ज्यादा गिरावट नहीं बन लगती है और कच्चे तेल में अब तेजी बनती नजर आ सकती है। कर्नल अजय जी, यहाँ से बात करें अगर agri कम्युनिटीज की, कृषि फसलों की, तो आपके अनुसार आज किन कृषि फसलों में मुनाफा देखने को मिल सकता है? हमने बीते सत्र में देखा था कि सारी सारी कृषि फसलें वायदा बाजार पर लाल निशान पर ट्रेड करती नजर आई थी। ग्वार गम में 6-6% की लोअर सर्किट भी लगते नजर आए थे। ऐसे में आपका और ज्योतिष के आधार पर आपको क्या लगता है आज कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा देखने को मिल सकता है?
अखिलेश जी, आपका बहुत अहम सवाल है गवार सीड के ऊपर। जब गवार सीड फंडामेंटल के खिलाफ चलने लगे, डिमांड एंड सप्लाई की गणित बिगड़ने लगे, तो इसमें जो स्पेकुलेटिव एक्टिविटीज बहुत तेजी से हावी हो जाती हैं। और जब स्पेकुलेटिव गतिविधियां बहुत तेजी से हावी हो जाती है तो उस समय बाजार को शांतिपूर्वक देखना ही उचित रहेगा, क्योंकि जब स्पेकुलेटिव गतिविधियां हैं, एक्टिविटीज हैं, वो काफी तेजी से दिखाई दे रही हैं और 6-6% के सर्किट उन कमोडिटीज में लग रहे हैं जिनका फिजिकल ग्राउंड के अंदर माल ही उपलब्ध नहीं है, तो वो एक तरफ से एक छुपा इशारा जरूर करती है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा है और ये भी मेरा एक डाउट है कि ये लगातार सेल कर रहे हैं और लेकिन जब डिलीवरी देने का समय आएगा तो उस वक्त क्या होगा, क्योंकि जहां तक डिलीवरी का सवाल है, अफवाहें और र्यूमर और न्यूज अलग अलग तरीके से बाजारों के अंदर फैली हुई है। ग्वार सीड को लेके किसान हो या कारोबारी हो, एक बड़ा दिमाग में उनके बड़ा प्रश्न है कि अब क्या होगा, अब क्या होगा और अब क्या होगा। फंडामेंटल मजबूत है, लेकिन स्पेकुलेटिव एंड सटोरियों की गतिविधियों की वजह से बाजारों के अंदर गिरावट दर्ज हो रही है। तो इस समय थोड़ा शांति से बैठना बेहतर उचित रहेगा। जी अखिलेश जी।
जी, तो यानी कि ग्वार में अभी थोड़ी वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाना सही रहेगा, ऐसा भी कर्नल अजय जी का मानना है। थोड़ी दूरी बना के रखें क्योंकि उठापटक कुछ ज़्यादा ही देखने को मिल रही है। अभी ग्वार गम और ग्वार सीड हाजिर में भी अभी कुछ असम आ रही है और दूसरा ये जो ओमिक्रॉन का जो इम्पैक्ट है वो भी अब धीरे धीरे कम्युनिटी बाजार पर पड़ता नजर आ रहा है। कर्नल अजय जी, ग्वार के अलावा और कौन कौन सी कम्युनिटीज रहेंगी जिनमें आज अच्छा मुनाफा देखने को मिल सकता है और किन कम्युनिटीज से बच के चलना सही रहेगा?
बिल्कुल अखिलेश जी, आप Market Times TV के ऊपर हमारा एक सुपर हिट शो था सोयाबीन के ऊपर, जो लगभग 1 लाख ने इसको देखा सराहा।
जी
तो सबसे पहले मैं दर्शकों का, मेरे किसान भाइयों का, कारोबारी बंधुओं का हृदय से शुक्रिया अदा करता हूं अखिलेश राठी जी के साथ मिलकर कि आपने उस शो को बहुत प्यार और सम्मान दिया और लगभग 1,25,000 लोगों ने उसको देखा। तो सोयाबीन पे देखिए, जो हमने अनुमान व्यक्त किया था वो लगातार सत्य साबित होता देखा जा रहा है और सोयाबीन के अंदर आज भी मैं तेजी का रुख देखता हूं और सोयाबीन के अंदर तेजी रह सकती है। और गौरतलब है कि सोयाबीन oil सीड में सबसे प्रमुख तिलहन के अंदर माना जाता है और विशेषकर हमारे जो एमपी जो मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, वहाँ के तो किसान बंधुओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण ही है। राजस्थान के अंदर भी जो कोटा या हड़ौती इलाका है, वहाँ के भी लोग काफी सोयाबीन के ऊपर काफी आशंकित हैं। तो मुझे लगता है कि आज तेजी का रुख अख्तियार रह सकता है सोयाबीन में। जी अखिलेश जी।
जी कर्नल अजय जी, यहीं से बात करें अगर share bazaar की, तो share bazaar में हमने आज share bazaar को बढ़त के साथ देखा है, लेकिन अब देख रहे हैं कि कुछ रेड जोन में भी ट्रेडिंग होती नजर आ रही है। आपके अनुसार आज share bazaar कैसा रह सकता है?
अखिलेश जी, आपकी इजाजत हो तो मैं कृषि उपज के ऊपर कुछ और अपडेट देना चाहता हूं दर्शकों को।
जी जी
दर्शक बंधु, मैं कृषि के ऊपर एक कपास के ऊपर भी आपको अपडेट देना चाहता हूं। कपास के अंदर पिछले कुछ समय के अंदर कुछ थोड़ी सी कमजोरी देखी गई थी और कल इसके अंदर थोड़ी सी कमजोरी थी। मुझे लगता है कि कपास के अंदर आज तेजी की संभावना बनेगी। जीरा भी आज तेजी की ओर रुख अख्तियार कर सकता है, लेकिन धनिया के अंदर मुझे कुछ कमजोरी नजर आती है। अब share bazaar में क्या संभावना बन सकती है? देखिए, आपको याद होगा हमारे पिछले शो के अंदर हमने कुछ स्टॉक्स के ऊपर चर्चा की थी, जिसमें HDFC bank प्रमुख थे और उन्होंने कल जबरदस्त मुनाफा भी कमा के दिया। आज मुझे लगता है कि निफ्टी के अंदर कुछ कमजोरी की संभावना बन सकती है। bazaar ऊपरी स्तर पर थोड़ा सा सांस ले सकता है, पॉज हो सकता है, तो इसके अंदर बहुत ज्यादा तेजी करने से बचना चाहिए। और आज यदि जो भी स्टॉक मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं उनको सावधानी रखनी चाहिए, विशेषकर बैंकिंग स्टॉक्स के अंदर बैंकिंग स्टॉक से बच के चलना चाहिए, FMCG stock के अंदर भी थोड़ा सा बच के चलना चाहिए। इन दो सेक्टर्स के अंदर मैं थोड़ी सी कमजोरी का रुख देखता हूँ, इनसे बचना चाहिए। जी अखिलेश जी।
जी। कर्नल अजय जी, मेरा एक सवाल आपसे share bazaar को लेकर रहेगा। हम देखते हैं कि जब जब पेंडेमिक होता है तब तब जो equity मार्केट है, शेयर मार्केट है, वो काफी ज्यादा गिरती नजर आती है।
जी
तो क्या अगर इस बार भी लॉकडाउन वाली परिस्थितियां बनती हैं और महामारी ज्यादा फैलती है तो क्या share bazaar एक बार फिर से धड़ाम होता हुआ नजर आ सकता है?
देखिए, बहुत अहम सवाल है अखिलेश जी आपका कि कोई भी पेंडेमिक होती है और उस समय प्रभाव share bazaar में देखा जा सकता है। देखिए, उसके लिए मेरा यही कहना है कि share bazaar किसी भी देश की अर्थव्यवस्था का एक मिरर होता है, यानी दर्पण होता है। किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को आपको जांचना हो, परखना हो, समझना हो तो आपको बहुत दूर जाने की जरूरत नहीं है। उस देश के स्टॉक मार्केट को आप देख लीजिए, उसकी मार्केट कैप देख लीजिए, उनकी किस सेक्टर या किस इंडस्ट्री की कंपनियों की साइज देख लीजिए, तो आपको वहां पे बिल्कुल क्लियर नजर आने लगता है कि उस देश की अर्थव्यवस्था, उस देश की economy का क्या साइज है, क्या सब कुछ है। और पेंडेमिक के अंदर आपको ताजुब होगा कि share bazaar बुरी तरह से गिरे जरूर थे। शुरुआती दौर में share bazaar बहुत बुरी तरह से पिटे थे, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे share bazaar ने बहुत जबरदस्त मुनाफा भी निवेशकों को कमा के दिया। लगभग 45% का एक तरफा गेन जो है वो share bazaar ने ही दिया, जो कि बाकी किसी और सेगमेंट पे नहीं है। सिर्फ यदि पेंडेमिक में देखा जाए तो sarson, सोयाबीन और share bazaar, ये तीनों ऐसे ऐसे ही सेगमेंट थे जिसके अंदर निवेशक मालामाल हुए। और मुझे लगता है कि जो स्थिति पहले रही थी सन 2020 के लास्ट क्वार्टर में रही थी, यानी मार्च तक के आसपास, वैसी स्थिति का पुनः पुनरावृत्ति होना मुझे मुश्किल लगता है, क्योंकि अब पहले के मुकाबले सरकार और आम जन पूरी तरह से सावधान है, पूरी तरह से सचेत है और उनके पास मेडिकल फैसिलिटीज पूरी लगभग हैं। तो मुझे नहीं लगता कि कोई अब हमें बहुत ज्यादा परेशानी की आवश्यकता होगी। एहतियाती तौर के ऊपर भारत में भी उड़ानों पे कुछ प्रतिबंध लगाए हैं और कुछ देशों से की उड़ानों पर रोक भी लगी है। तो ये एक रूटीन का हिस्सा है और इसके अंदर आपको बहुत हैरान और परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। यद्यपि कुछ केसेज जो कर्नाटक के अंदर भी पाए गए हैं ओमिक्रॉन के, लेकिन अभी बहुत कुछ कहना, बहुत कुछ इसमें डरना अभी थोड़ा सा जल्दबाजी होगी। तो मुझे लगता है कि अभी थोड़ा सा सावधानी रहनी चाहिए, सावधानी जरूर रखनी चाहिए। हमें सोशल डिस्टेंसिंग और का पालन करना चाहिए। कोविड-19 के जो नियम जो हैं उनको पालन जरूर करना चाहिए, उसमें कोई दो राय नहीं है, कोई संशय नहीं है। लेकिन अभी उसका प्रभाव को share bazaar के रूप में नकारात्मक रूप कहने के लिए अभी थोड़ी जल्दबाजी होगी, उसमें थोड़ा सा रुकना चाहिए। मुझे लगता है कि आज share bazaar में करेक्शन जरूर होना चाहिए, आज थोड़ा सा गिरावट का माहौल रहना चाहिए। जी अखिलेश जी।
जी कर्नल जी, आपकी तरफ से आज हमारे दर्शकों को क्या सलाह रहेगी कम्युनिटी बाजार और share bazaar के बारे में?
यदि पूरे शो को हम समाप्त करें तो मैं ये कह सकता हूं कि एग्रो कमोडिटीज के अंदर आज हमें सोयाबीन में खरीदारी करके चलना चाहिए। जीरा भी तेजी की ओर रुख अख्तियार कर सकता है। इसके अतिरिक्त कपास के अंदर भी कल मंदी की संभावना थी, कल अच्छी मंदी थी, लेकिन आज थोड़ा सा बाउंस बैक होने की संभावना बन सकती है। इसके अतिरिक्त जहां कमजोरी का रुख रह सकता है वो धनिया है। धनिया से यानी कोरिएंडर के अंदर कुछ कमजोरी की संभावना बन सकती है, उसके लिए थोड़ा सा सावधानी रहना उचित रहेगा। और जहां तक नॉन एग्रो कमोडिटीज का सवाल है, मुझे लगता है कच्चे तेल के अंदर मजबूती की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। ओपेक की मीटिंग का भी सकारात्मक रुख आने की संभावना कच्चे तेल पे बन सकती है, क्योंकि विंटर सीजन है। और स्टॉक मार्केट पर जहां तक सवाल है कि स्टॉक मार्केट के अंदर आज गिरावट की संभावना बन सकती है, मुनाफा वसूली हो सकती है। इसके अंदर बैंकिंग इंडस्ट्री के जो स्टॉक्स हैं, चाहे वो SBI हो या दूसरे बड़े स्टॉक्स हों, उनके अंदर कमजोरी की संभावनाएं बन सकती हैं। अतः अतिरिक्त सावधानी रखनी उचित रहेगी। FMCG से और बैंकिंग स्टॉक्स जो दो सेक्टर हैं, इनसे थोड़ा सा बच के चलना चाहिए। और लेकिन मेरा ये कहना है कि आप निचले स्तर पे अच्छे स्टॉक्स पे नजर भी रखिए, ताकि
जब भी तेजी का दौर बनेगा, जो आने वाले 2 से 3 दिन के बाद या 2 दिन के बाद, उस वक्त आप उसके अंदर मुनाफा कमा सकते हैं। महत्वपूर्ण ये रहता है कि आप गिरते बाजारों में अच्छी क्वालिटी स्टॉक को पकड़िए और जब भी उसके अंदर मूवमेंट बनती है 2 से 3 दिन के बाद में, और उस टाइम अच्छी मुनाफा पे आप, क्योंकि नीचे पे आपने माल पकड़ा हुआ है तो आप ऊपर पर आराम से माल बेच सकते हैं। लेकिन अक्सर ये होता है कि तेजी में लोग माल खरीदते हैं और मंदी में लोग माल बेचते हैं, तो विपरीत हो जाता है। होना ये चाहिए कि मंदी में माल खरीदिए, तेजी में माल बेचिए। उसके लिए आपको सेलेक्टेड स्टॉक्स का चयन करना पड़ेगा, अपनी क्षमताओं का ध्यान रखना पड़ेगा। चलते चलते एक बात और कहना चाहूंगा कि ये सभी जानकारियां आपको फंडामेंटल एनालिसिस और फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी के सही प्रयासों से दी जा रही है। कोई भी व्यापारिक निर्णय लेने से पहले अपना स्वयं का विवेक, अध्ययन और एवं अपने सलाहकार से भी जरूर आप राय कर लें। एक और महत्वपूर्ण बात मैं सभी दर्शकों को हर रोज कहता हूँ, बार बार कहता हूँ, हर बार कहता हूँ कि अपनी क्षमताओं को पहचानिए। क्षमताओं से अधिक बिल्कुल काम ना करें, क्षमताओं से कम रह के काम करेंगे, ग्रीड और पैनिक यानी लालच और डर, ये दो शब्दों से बच के रहेंगे तो मुझे लगता है कि आप लंबे समय तक व्यापार कर पाएंगे और इसमें लाभ कमा पाएंगे। क्षमता से अधिक काम करना, यदि आपके पास 10 लाख की कैपेसिटी है और 1 करोड़ या 5 करोड़ का काम करेंगे, स्पेकुलेटिव एक्टिविटीज में लगातार इन्वॉल्व रहेंगे तो मुझे लगता है कि आपको परेशानियों का सबब मिल सकता है। और अपनी राशियों को आधार को भी आप ध्यान में रख के काम करें तो आपको बेहतर साबित रह सकता है। ये अखिलेश जी
जी जी हमारे साथ कुछ दर्शक जुड़े हुए हैं जिनका सवाल लगातार तिल को लेकर आ रहा है। अगर आप तिल के बारे में इनको कुछ बता पाएं, अगर आपके पास तिल के ऊपर कोई रिपोर्ट या जानकारी हो तो।
अंदर में हम बिल्कुल कमजोरी में नहीं है। तिल जनवरी तक मुझे नहीं लगता तिल के अंदर कोई कमजोरी आ सकती है, क्योंकि इसका सीजन भी है तिल का, और तिल का जो उत्पादन और डिमांड है वो भी तिल के फेवर में ही जा रही है। तो जनवरी तक मुझे नहीं लगता कि तिल के अंदर कोई कमजोरी रहेगी। जिनके पास स्टॉक है उसको आराम से वो उस हिसाब से डील कर सकते हैं। जी अखिलेश जी।
जी बहुत बहुत शुक्रिया कर्नल अजय जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साझा करने के लिए। तो ये था आज के आपका राशिफल कैसा रह सकता है, कौन सी राशियां मुनाफा कमा सकती हैं, किन राशियों को संभल के चलना है, कम्युनिटी बाजार का अपडेट, share bazaar का अपडेट ज्योतिष के आधार पर कैसा देखने को मिल सकता है। फिलहाल बाजार के सितारे में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।